एवरीवन, कैसे हो आप लोग? तो आज मैं फिर से एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ। तो फ्रेंड्स, ये है broccoli और broccoli खाना तो किसी को भी पसंद नहीं आता है क्योंकि इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं होता है, चाहे बच्चे हो या बड़े, कोई भी इसे बहुत ज़्यादा पसंद नहीं करता है। लेकिन अगर आप मेरे तरीके से बनाएंगे तो बच्चे भी बहुत पसंद करेंगे। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैं 500 ग्राम broccoli ली हूँ। इस तरह से ये होता है, देखिए। अब चलिए इसे पहले कट कर लेंगे। तो इसका पीसेस अपने हिसाब से छोटा या बड़ा रख सकते हैं, आपको जितना बड़ा रखना है रख सकते हैं। तो इसका जो डंठल है वो काट कर हटा देंगे पहले, और इतना बड़ा पीस रख सकते हैं, और चाहे तो इसे बीच से भी काट सकते हैं। मैं इसे बच्चों के लिए बना रही हूँ तो उस हिसाब से मैं थोड़ा छोटा ही रखूँगी इसका पीस को। आप अपने हिसाब से छोटा या बड़ा कट कर सकते हैं। तो इस तरह से सभी को कट कर लेना है। तो broccoli हमारा कट हो गया है। अब क्या करेंगे कि इसे दो से तीन बार इसे अच्छी तरह से धो लेंगे। और यहाँ पे मैंने पहले ही गैस पे पानी गर्म होने के लिए रखा था, तो पानी हल्का हल्का गर्म हो गया है। अब broccoli को इस पानी में डाल देंगे और इसे पाँच मिनट तक हमें बॉयल करना है। इसे जब बॉयल होना चालू हो जाए तो पाँच मिनट इसे बॉयल होने देना है। बस इस तरह इस तरह से इसे अच्छी तरह से डिप कर लेंगे पानी में। तो देखिए पानी गर्म होना स्टार्ट हो गया है। तो फ्रेंड्स, आप तो जानते ही होंगे कि broccoli को बहुत ही ज़्यादा हेल्दी फूड माना गया है, फिर भी इसे कोई भी खाना पसंद नहीं करता, चाहे बच्चे हो या बड़े। इसलिए मैं थोड़ा सा इसे अलग तरीके से बनाने वाली हूँ ताकि ये थोड़ा अच्छा लगे, इसका टेस्ट जो है वो थोड़ा ठीक लगे। तो ये देखिए ये बॉयल होना स्टार्ट हो गया है। अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे छन्नी से छान कर निकाल लेंगे इस तरह से। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो एक पैन लेंगे और इसे गर्म होने देंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे दो चम्मच बटर। तो आप बटर की जगह पर घी भी डाल सकते हैं फ्रेंड्स। और ये होममेड बटर बटर है, सॉरी। बटर जब गर्म हो जाए तो उसमें हम broccoli को ऐड करेंगे और इसे दो से तीन मिनट तक इसे भून लेंगे। इस तरह से चलाते रहेंगे लगातार। तो ये हल्का हल्का पानी भी छोड़ रहा है, देख पा रहे होंगे। तो इसमें हम कुछ भी मसाला ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे क्योंकि मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ। तो बस इसमें हम डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। ये पहाड़ी नमक है जिसे सेंधा नमक भी बोला जाता है फ्रेंड्स, वो मैं यहाँ डाल रही हूँ।
आप इसके जगह पे सादा नमक भी डाल सकते हैं। और उसके बाद इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर। तो फ्रेंड्स, अगर आप इसे बड़ों के लिए बना रहे हैं तो इसमें चाट मसाला, चिली फ्लेक्स ये सब डाल सकते हैं, थोड़ा सा मसाला भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसे बच्चों के लिए बना रही हूँ इसलिए मैं ज़्यादा कुछ इसमें नहीं डाल रही हूँ। बस नमक और गोलकी पाउडर ही डाला है हमने। अब इसे अच्छी तरह से भून लेंगे और उसके बाद एक प्लेट में निकाल कर सर्व करेंगे। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं अगली वीडियो में।